प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ का एग्ज़ाम मार्च माह में होना है और चैप्टर बाय चैप्टर मैं आप लोगों को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करवा चुका हूँ और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो लघु उत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो परीक्षा में आने वाले हैं वो मैं चैप्टर बाय चैप्टर आप लोग को करवा रहा हूँ, जिसमें से फर्स्ट चैप्टर का कंप्लीट हो चुका है। हम लोग सेकंड पार्ट मतलब सेकंड चैप्टर में हम लोग महत्वपूर्ण क्वेश्चन को देख रहे थे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है कि अपने चैनल drgp82 पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले और घंटी का आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर ले। साथ ही अर्थशास्त्र के बच्चों तक यह वीडियो ज़रूर शेयर करें। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है, आर्थिक वस्तु एवं निःशुल्क वस्तु के अंतर को उदाहरण की सहायता से समझाएं। तो आर्थिक वस्तु मतलब होता है जिसको हम लोग पैसा से खरीदते हैं, और निःशुल्क वस्तु मतलब होता है जो प्रकृति है जो हमें मुफ्त में मिलती है। तो किताबी भाषा में है, जिन वस्तुओं एवं सेवाओं को प्राप्त करने के लिए कोई मूल्य देना पड़ता है उन्हें आर्थिक वस्तु कहते हैं। जैसे उदाहरण स्वरूप है गेहूं, कपड़ा, रेल सेवा आदि। इन वस्तुओं पर आर्थिक नियम लागू होते हैं। और निःशुल्क अथवा गैर आर्थिक वस्तु क्या है? तो कई वस्तुएं प्रकृति या अन्य स्रोतों से हमें निःशुल्क प्राप्त हो जाती है। इन्हें प्राप्त करने के लिए हमें कोई खास प्रयत्न नहीं करना पड़ता है और ना ही कोई मूल्य चुकाना पड़ता है। ऐसी वस्तुओं को निःशुल्क वस्तु कहते हैं। उदाहरण धूप, हवा, वर्षा आदि। इन वस्तुओं पर आर्थिक नियम लागू नहीं होते हैं। अगला बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम की आलोचनात्मक व्याख्या करें अथवा सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम मांग रेखा के नीचे की ओर झुकने के लिए कैसे उत्तरदायी है। तो इसका आंसर है बच्चों, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम को हम लोग गोसेन का प्रथम नियम या तृप्ति का नियम भी कहते हैं। इस नियम की वैज्ञानिक व्याख्या प्रोफेसर मार्शल ने की। इनके अनुसार एक व्यक्ति के पास किसी वस्तु की जो मात्रा होती है उसके उपभोग में लगातार वृद्धि करने से उसकी उपयोगिता घटने लगती है। कहने मतलब है कि यदि हमको भूख लगा हुआ है और हम रोटी खा रहे हैं, लगातार खा रहे हैं, पहला रोटी से हमको ज़्यादा उपयोगिता मिलेगा, दूसरा रोटी खाएंगे तो उससे कम मिलेगा, तीसरा रोटी में और कम मिलेगा, और इस तरह जैसे जैसे हम रोटी का संख्या बढ़ाएंगे उस तरह उससे मिलने वाली उपयोगिता क्या होगी, लगातार घट घटते रहेगी। इसी को हम लोग सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम कहते हैं। इसको मार्शल ने दिया था और इसका नाम गोसेन का प्रथम नियम भी है और तृप्ति का नियम भी है। इस तालिका से हम लोग देख सकते हैं कि रोटी की इकाई कितना है। पहला रोटी खाएं तो सीमांत उपयोगिता चार है, दूसरा पर तीन है, तीसरा पर दो है। मतलब जैसे जैसे रोटी का संख्या बढ़ रहा है सीमांत उपयोगिता क्या हो रही है, घट रही है, घटते घटते शून्य भी हो जा रही है और ऋणात्मक भी हो जा रही है।
तो इस तालिका से स्पष्ट है कि व्यक्ति जैसे जैसे रोटियों का उपभोग करते जाता है वैसे वैसे रोटी की अगली इकाइयों से प्राप्त सीमांत उपयोगिता घटती जाती है। देख सकते हैं, पहला से चार मिला तो दूसरा से तीन मिला, तीसरा से दो मिला और घटते घटते शून्य हो जाता है, फिर ऋणात्मक हो जाता है। इसी चीज़ को हम लोग एक ग्राफ से दिखाएंगे। तो ग्राफ में आप लोग देख सकते हैं, इधर लिए है रोटी की इकाई और इधर लिए है सीमांत उपयोगिता। तो ये है सात तक, तो सात तक लिए हैं और सीमांत उपयोगिता जीरो से कहाँ तक है, चार तक, तो जीरो से इधर चार लिया और माइनस में नीचे की ओर आएंगे, माइनस वन माइनस टू। अब एक पर चार, तो एक यहाँ है और चार कहाँ है, यहाँ पर, तो यहाँ पर बिंदु लगा दिए। दो पर कितना है, तीन, तो दो यहाँ है और तीन यहाँ है, तो इधर से ऐसे सामने जाएंगे और इधर से सामने यहाँ बिंदु लगा देंगे। इस तरह हम एक बिंदु को मिलाएंगे तो हमको एम यू रेखा प्राप्त होगा, जो क्या है, ऊपर से नीचे दाहिनी ओर गिरती है और यह ऋणात्मक होती है। यहाँ हम लोग देख सकते हैं, इसी चित्र का व्याख्या किया गया है कि चित्र में एम यू सीमांत उपयोगिता की रेखा है जो रोटियों, रोटी की विभिन्न इकाइयों से प्राप्त सीमांत उपयोगिता को बतलाकर सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम को स्पष्ट करती है। व्यक्ति को पहली रोटी से चार, दूसरी से तीन, तीसरी से दो तथा चौथी से एक उपयोगिता मिलती है, जो उसकी भूख की पूर्ण संतुष्टि का द्योतक है। अतः चित्र यह भी दिखलाता है कि उसे पांचवी रोटी से शून्य तथा छठी और सातवीं रोटी से क्रमशः माइनस एक और माइनस दो के बराबर ऋणात्मक उपयोगिता मिलती है। इस प्रकार स्पष्ट है कि हर अगली रोटी की इकाई से सीमांत उपयोगिता घटती जाती है। मतलब जैसे जैसे वो रोटी की संख्या बढ़ाएगा वैसे वैसे उसका उपयोगिता क्या होगा, घटने लगेगा और वो शून्य भी हो जाएगा। और अगर जब पेट भर गया, ज़बरदस्ती कोई अपना कसम दिला के अगर खाने को बोलता है तो फिर हमको रोटी से क्या होगा, अनुपयोगिता मिलेगा, मतलब उपयोगिता जो होगी वो मेरा ऋणात्मक में हो जाएगी, इसलिए माइनस वन और माइनस टू भी हो गया है। इसकी क्या मान्यताएं हैं, मतलब इस नियम की मान्यता है कि उपभोक्ता विवेकशील है, उपयोगिता को संख्या में मापा जा सकता है, मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर होती है और बाजार पूर्ण प्रतियोगी होता है। इसके बाद इसका आलोचना किया गया है। क्या, तो इसका आलोचना मतलब इसमें क्या-क्या कमी है कि उपयोगिता को संख्या में नहीं मापा जा सकता है, कि पहला रोटी हम खाएं तो हमको दस ही उपयोगिता मिला, उसको हम संख्या में कैसे बता सकते हैं, क्योंकि जो संतुष्टि है वो एक भावात्मक आस्था है, उसको हम लोग प्रकट कर सकते हैं, बता सकते हैं, हाँ पेट भर गया है या पेट में कुछ भूख मेरा शांत हो गया, ये इस तरह हम लोग भाव प्रकट कर सकते हैं, लेकिन संख्या में हम नहीं बता सकते। जबकि इसका मान्यता में माना गया है कि उपयोगिता को संख्या में मापा जा सकता है। इसी का उल्टा कर देंगे तो आलोचना है, उपयोगिता को संख्या में नहीं मापा जा सकता। दूसरा है उपयोगिता ह्रास नियम में व्यक्तिगत विचारों को अधिक महत्व दिया गया है, जो उचित नहीं है। व्यक्ति सदैव विवेक से कार्य नहीं करता, बल्कि वह सामाजिक रीति रिवाज, फैशन व मन के उमंग के बहाव में वस्तुएं खरीदता है और उसका उपभोग करता है। कहने मतलब है कि उपयोगिता ह्रास नियम जो है वो व्यक्ति के विचार विचारों का है। इसमें क्या है कि अगर आपको कहीं शादी है और वहाँ आपको खर्चा करना है तो उसमें क्या होगा, उस समय ये नियम ठीक से काम नहीं करेगा। आपको पैसा खर्चा करना पड़ेगा, आपकी इच्छा हो चाहे ना हो, आपको उससे उपयोगिता मिल रहा है चाहे अनुपयोगिता मिल रहा है, आपको उतना करना पड़ेगा। इसीलिए क्या आ गया, सामाजिक रीति रिवाज, फैशन और मन के उमंग, मतलब मन की संतुष्टि के लिए आदमी क्या करता है, ज़्यादा वस्तुएं खरीदता है और उनका उपभोग करता है और किससे कितना उपयोगिता उसको मिल रहा है उसका आकलन वो नहीं कर पाता है। फिर अगला है, मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर नहीं रहती। यहाँ माना गया है मान्यता में कि मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर होती है, जबकि मुद्रा की सीमांत उपयोगिता स्थिर नहीं होती, क्योंकि यदि मेरे पास डेली हम एक हज़ार दस हज़ार रुपया कमा रहे हैं तो मेरे लिए एक रुपया या दो रुपया का ज़्यादा वैल्यू नहीं होगा। और वही अगर हम पैसा नहीं कमा रहे हैं, बेरोजगार हैं, तो मेरे लिए एक रुपया पाँच रुपया का भी बहुत वैल्यू है। तो क्या हुआ कि जैसे जैसे मेरे पास पैसा की मात्रा बढ़ती है, मेरे लिए उसका उपयोगिता कम हो जाता है, और अगर मेरे पास कम मात्रा है पैसा का तो उसके लिए मेरा उपयोगिता ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर मुद्रा की सीमांत उपयोगिता क्या है, स्थिर नहीं है, वो तो बदल रही है। अगला है कि आवश्यकता विशेष की पूर्ण संतुष्टि की मान्यता ही गलत है। उपभोग की अवधि लंबी होने पर मानवीय आवश्यकता की पूर्ण संतुष्टि संभव नहीं हो पाती है। कहने मतलब है कि अभी आपको भूख लगा हुआ है तो एक रोटी खाएं, उसके बाद आप दो बजे एक रोटी खाएं, फिर चार बजे एक रोटी खाएं, तो जो रोटी से जो उपयोगिता मिल रही है वो क्या होगा, आपका घटेगा नहीं, बल्कि जितना उपयोगिता उससे एक रोटी से दो बजे मिल रहा था वही तीन बजे भी मिलेगा, वही चार बजे भी मिलेगा, तो यहाँ उपयोगिता घटेगा नहीं। तो बच्चों ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। थोड़ा सा ये वीडियो लंबा हो गया है, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आगे के क्वेश्चन को देखेंगे। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, बाय बाय।